Actor vijay Sethupathi जो muralitharan की biopic में Muttiah muralitharan का रोल निभा रहे हैं, उनको काफ़ी ज़्यादा विरोध का सामना करना पड़ रहा है तमिलनाडु से और तमिलनाडु में इस फिल्म का भयंकर विरोध हो रहा है। और फिल्म के विरोध का कारण ये है, Muttiah muralitharan की biopic क्यों बन रही है। Muttiah muralitharan जिनका श्रीलंका में राजनीतिक व्यक्तियों से अच्छा खासा संबंध है और तमिल के तमिल ईलम खास करके जो लोग हैं जिन पर श्रीलंका में हमेशा से अत्याचार होता आया है, वो बिल्कुल नहीं चाहते कि muralitharan की biopic इंडिया में बने और कोई इंडियन एक्टर उसमें काम करे। इसके अलावा ये भी माना जा रहा है तमिल ईलम के लोग ये नहीं चाहते कि महिंद्रा राजपक्षे का जो भाई है, जिसने का तमिल ईलम लोगों पर अत्याचार करने में हमेशा से अहम भूमिका रही है, muralitharan का उसके साथ जुड़ाव है और ऐसी उम्मीद है कि इस फिल्म के सहारे महिंद्रा राजपक्षे के भाई की भी जो इमेज है उसको सुधारने का काम किया जाए। और इसीलिए विजय को लोग भद्दी भद्दी गालियां दे रहे हैं सोशल मीडिया पर और कह रहे हैं कि अगर विजय ने इस फिल्म में काम किया, इस biopic को पूरा किया तो वो तमिल है ही नहीं और उनको डूब के मर जाना चाहिए और इस तरह की बातें Actor vijay के लिए हो रही हैं। खैर, अभी तो muralitharan की biopic की शूटिंग ही शुरू हुई है और अब अभी इसको रिलीज़ होने में काफ़ी लंबा वक्त बाकी है। लेकिन जिस तरह से पोस्टर रिलीज़ होने के साथ ही इस पर विवाद हो गया है, इतना बवाल हो रहा है, यकीनन फिल्म की राह आसान नहीं होगी, क्योंकि तमिल लोगों पर कितना अत्याचार हुआ श्रीलंका में ये सब जानते हैं और उसमें सरकारें भी वहाँ की शामिल रही। और Muttiah muralitharan को वैसे भी तमिल ईलम लोगों के खिलाफ बताया जाता है और लोग कहते हैं कि वो महिंद्रा राजपक्षे के जो भाई हैं उनके काफ़ी सगे हैं और वो लोग तमिलों के खिलाफ रहते हैं। ये बात तो आपको याद होगी कि आईपीएल में कई सालों से श्रीलंका के ज़्यादा खिलाड़ी देखने को नहीं मिलते। उसका कारण साफ रहता है कि जो साउथ इंडिया में मैच होंगे वहाँ पर जो श्रीलंका खिलाड़ी हैं उनको एक्स्ट्रा सिक्योरिटी देनी पड़ती है, क्योंकि वहाँ के लोग हमेशा ही श्रीलंका के खिलाड़ियों के विरोध में रहते हैं। जिसके बाद धीरे धीरे करके श्रीलंका के खिलाड़ी आईपीएल से गायब होते चले गए और अब श्रीलंका के खिलाड़ियों के नाम पर सिर्फ एकमात्र इसुरु उदाना बचे हैं। खैर जो भी हो, Muttiah muralitharan जो कि आईपीएल का लगातार हिस्सा रहे 2008 से आज तक, इस वक्त वो सनराइजर्स हैदराबाद के की कोचिंग टीम में भी हैं। तो उनका इस तरह से विरोध होना वाकई में उनको बेशक अच्छा ना लगे, लेकिन तमिलनाडु में जिस लेवल पे इस फिल्म का विरोध हो रहा है, सोशल मीडिया पर इस लेवल का विरोध हो रहा है, एक बात तो साफ है कि इस फिल्म की जो राह है बिल्कुल भी आसान नहीं है। इस फिल्म को कांटों के रास्तों पर चलकर जाना है अपनी रिलीज़ होने की तारीख तक, और रिलीज़ हो भी जाएगी ऐसी बहुत कम उम्मीद है कि ये फिल्म तमिलनाडु में रिलीज़ ना हो। तो चलिए दोस्तों, मैं राहुल चौधरी फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। आगे भी इसी तरह की देश दुनिया बॉलीवुड और खेल की तमाम खबरों के लिए बने रहिए मेरे साथ। जय माता दी।